राजोरी मुटभेड के शहीदूं को दी भावगी श्रधांजली, LG, DGB समेत उचधिकारियों ने किया नमन देश के पांच वीर जवानों ने दीथी प्रानू किया हूदी धांगरी हमले के मास्टर माइंड सही दो आतंकी धेर जम्मू की सड़कों पर दोड़ेगी 100 इलेक्ट्रोनिक का बसे फिलहाल 75 बसों को शुरू करने के तैयारी पूरी उपराजेपाल जल्द दिखा सकते हैं हरी जंटी कातिल साबित हो रही नैशनल हाइवे अथारिटी लोगेट मोड पर डिवाइडर बना मौत का डिवाइडर कटुआ तक का सफर बन सकता है अन्तिम सफर पवित्र देविका का सीना चीरने वालों की आईशामत अब एध खनन करने वालों पर लग रही एफ आई आर साबा में तीन और लोगों को पुलिस ने किया गिरिफतार नमश्कार जमू कश्मीर की खास बुलिटिन देख रहे हैं आप सब और मैं हूँ आपके साथ पहले विजम वाल तो चले शुरुबात करते हैं आज की बुलिटिन के और सबसे पहले राजोरी की बात करेंगे राजोरी के में एक ऐसी जब एंकाउंटर वहाँ पर शुरू हुआ तो उस बीच जो खबर थी वो सामने आई जिसके बाद से हर कोई नमन करता हुआ उन शहीदों को नजर आया आपको ये बता दें की राजोरी से जो खबर आई थी जहां पर राजोरी के बाजी माल में हुई मुटभेड के दौरान शहीद हुए सेना के दो कप्तान समेत पांच शहीदों को शुकरवार को जम्मू के सेने हस्पताल में नमाखों से शरधान जली दी गई जम्मू कश्मीर के उप्राजपाल मनोट सीना प्रदेश पुलिस के डीजूपी आरार स्वैन समेत महापर सीना और वायू सेना के उचाथिकारियों ने बहादूर सेनिकों को उनके सर्वुच्चों बलिदान के लिए नमन किया मुटभेडिक में उत्रप्रदेश के दो उत्रखन का एक और जम्मू कश्मीर वेक करनाटक के एक-एक सेनिकर्मी में शहादत पाई है महीं पर इसमें 33 ट्राश्टर राइफल्स के कैप्टन एमवी प्रंजल निवासी मंगलोर और साथी साथ नौपैरा के कैप्टन शुबम गुपता निवासी आगरा और नौपैरा के हवलदार कमांडो अब्दुलमाजीत निवासी अजोट पुन्श और लांस नायक संजिब भिष निवासी उत्राखन वे पैरा ट्रूप सचिन लौर निवासी अलिगर शामिल है वहीं पर राजोरी में 28 घंटे से अधिक चली मुटभेड में सेना के पांच जवानों की शहादत के बाद पाकिस्तान के दुरगत आतंकी कारी समेत दो को शहाद दहशत गर्दों ने पार गिराया हमारे रोमियो फोर्स के जवान और नाइन पैरा के जवानों ने मिलके ये जो कारवाई की है इसमें तो शहादत तो होई है लेकिन हमने दो खुंखार आतंक वादियों का खात्मा किया है इन आतंक वादियों ने डांगरी में या कांडी में या रज़ोरी टी सीपी में नहत्य सिविलियन्स की हत्या की थी और इसलिए इनका खात्मा करना बहुत जरूरी था इनकी ट्रेनिंग कई देशों में हो सकता है हुई हो पाकिस्तान अफगानिस्तान हो सकता है वहाँ भी इनकी ट्रेनिंग हुई हो और ये काफी ट्रेंड फॉरेंट टेर्रिस्ट थे और इसलिए इनको खत्म करने में थोड़ा वक्त लगा लेकिन हमारे बहादुर जवानों ने प्राणों की चिंता ना करते हुए भी ये सरानी कारिक किया जो हमारे पास खबर है जो इन्ड सोर्सेस से खबर है या जो हमें वहाँ पे जो ऐक्प्मेंट बिला है उसकी जो पहचान की जाए तो हमें यकीन है कि वो डांगरी में शामिल थे ये एक मेजर सैटभैक है क्योंकि जो एको सिस्टम यहां एक्जिस कर रहा था उसको ये एक ताना बाना बुन के साथ में लाना चाह रहे थे इसलिए जैसे ही हमने इन दोनों को खत्म किया है उस पूरी जो एक पाकिस्तान की कारवाई थी उसमें बहुत ही बड़ा सेंध पड़ा है पुंच रजवरी का ऐसा एरिया है जो कि नैशनल हाईवे से बाकी देश से जुड़ा हुआ है इसलिए ये तादाद उपर नीचे हो सकती है किसी भी समय पर बट मैं मान के चलता हूँ कि आज की तारिख पे 20 से 25 यहां पर रातंगवादी होंगे जो सेरे में ऑपरेट कर रहे होंगे लेकिन जिस तरह से हमने पुलिस ने सेक्योर्टी फोर्सिज ने और इंटेजिंसी ने जो कारवाई बढ़ाई है जिसमें हमारे लोकल लोगों का बहुत सपोर्ट है और अगर यह ऐसी चलता रहा कारवाई तो एक साल के अंदर हम इसको भी बहुत अच्छे से कंट् परी कर ली गई है फिलहाल ऐसी 75 बसों को सड़क पर उतारा जाएगा और उपरा जिपाल मनोसी ना चलत ही इन्हें हरी जंडे दिखा सकते हैं इन बसों में सफर करने के लिए एक आप के जरीए टिकेट बुक की जाए सकेगी और अन्य तमाम जानकारी इस आप से लोगों को मिल पाएगी इस खबर पर हमारे साथ अब आम जानकारी के लिए शिल्पा हमारे साथ यहां जानकारी क्या कुछ है और किस तरीके से इलेक्ट्रोनिक बस्स काम करती है और इसे जो फाइदा है वो आम जंता को कैसे पहुंचेगा और खासकर बात करें आप की तो इस आप के हमारे में भी क्या कुछ जानकारी सामने आ रही है उससे भी आपको रूबरू करवाया जाएगा तो हमारे साथ यहां पर शिल्पा जाइन करेंगी तो शिल्पा से जानेंगे क्या कुछ जानकारी आ रही है आप तस्वीरों में देख रही है कि चलो कार्ड जो है वो इस कार जॉइन कर चकी हैं तो शिल्पा से जानेगे शिल्पा आपसे पहला सवाल तो यह रहेगा मेरा कि यह जो बसी सडकों पर उत्रेंगी तो इससे आम जंता को किस तरीके से फाइदा होगा यानि कि अगर हम रेंट की बात करते हैं या फिर बाकी सुविधाओं की बात करते हैं त अगर जाना था लेकिन थागित किया गया और आने वाले सविधा जल्दी इसका उठाटन होगा जम्मू में इस तड़कों पर यह नजर आएगगी अब इस पाइदे काफी जादा है यानि कि इसमें जो है काफी बानिफिट भी है और सबसे बाले एकर एक बात करें तो एक जो कि चलो अप है यानि कि इस अप के जरीये से जो है वो लाइट रहेगा और जब यह अब हर एक प्रसंजर अपने पोन पे डानलोड करेंगे इंस्टॉल करेंगे तो आरे रूट जो है इसमें नजर आएगे अब भी जो है इसे लांच नहीं किया गया है जाती हो गातन हो करों तो जिन परकार से डाली मुंबाई मेट्रो में जो कार्ड यूस होते हैं तो इस परकार से यी कार्ड भी यानि कि नैशनल कॉमन मोबिलिटी कार इसका नाम है यह यह जाएगा यह जो है इस कार्ड को इस्तमाल किया जाएगा कि टिराया देने के लिए तो इस पर इस प मेर जब करने जूर्पेस त्परव जया है यह फिर्ट wizard है जो फिर्ट इस इम्मैटर मीट नोग उप estánd自 हमेँ, वह जए से एक जग जानकाली नहीं प्रेस्ट काइटी सरना एक पिस पसाने लिकिन सामिन नहीं क Islam किराया लगता है जो तो किलोमेटर तक लोग जाते हैं उन पे काफी जादा कम रहेगा तो इस बसे का जनता काफी जादा फाइडा पुरानत जो आने वाले समय में ले पाएंगी बिल्कुल आप से यहां शिल्पा सवाल और जाना चाहूंगी मैं कि जब आपने जनता से बात क इन इलेक्ट्रोनिक बसे को लेकर तो उनका किस तरीके से प्रतिक्रिया सामने आई अब आपको फाइडे बता है और वही फाइदे जब आम जंता को पता चले तो आम जंता बहादी कुछ नजर आए जिसका पुरी तरीके से टेस्ट लिया गया है जब सड़कों पर दोड़ेंगी तो आम जंता को साथी जादा अनंद मिलेगा और आम जंता के लिए जो है राहत है जी चली बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुल्पा तमाम जानकारी देने के लिए तो यह थी हमासा शुल्पा शर्मा और वहीं पर आप तस्वीरे देख सकते हैं इन बसिस के किराये के अगर आप जमू कठ हुआ हाइवे पर सफर कर रहे हैं तो यह सफर आपके लिए अंतिम सफर साबित हो सकता है हाइवे पर लोगेट मोड के इलाके में नाशनल हाइवे अथारची ऑफ इंडिया की लापरवाही आपकी जान लेने में कोई कसर नहीं छोड रही है लोगेट मोड पर हाइवे पर बीचो बीच बना गया डिवाइडर मौत का डिवाइडर साबित हो गया है इस जगा पर कई हाथ से पेश आ चुके हैं और नाशनल हाइवे अथारची ऑफ इंडिया लंबी ताने सोया हुआ है इस खबर पर हमारे साथ बात से होते हैं और क्या कारण है इन हाथ सो के यह जाना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि जुस्तरीके साब तस्वीरे देख रहे हैं तो डिवाइडर जो है वह बीच बीच बना गया है और नाशनल हाइवे अथारची ऑफ इंडिया द्वारा यह जो डिवाइडर है इसक कठुआ नाशनल हाइवे पर भी देखने को मिल रहा है और लोगेट मोड की जो तस्वीरे हैं वो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं जहां पर यह जो हाथ से हैं या आमोमन होते हुए नजर आते हैं हाथ सो होने के बाद भी अथोरिटी द्वारा कोई भी ऐसा क कदम नहीं उठाया गए जिसमें कि डिवाइडर को बंग किया जा सके या फिर कुछ साइंट लगाया जा सके जिसकी वजह से जो लोग तेजी से हाइवे पर सफर कर रहे हैं वो अपनी जो वाहन की गती है उसे थोड़ा धीमा कर लें पर इसके बाद भी कुछ ऐसे कदम नह जासे जो हाथ से हैं वो एक इसका मुख्य कारण बना है ये डिवाइडर इसके वजह से एथोरिटी आज तक कोई क्यों कदम नहीं उठा पाई और बार बार लोगों के बताने के बावजूद भी कोई कदम क्यों नहीं उठा आ गया ये जाना भी जरूरी है और इसके बाद से जमो कठुवा हाइवे की जो तस्वीर हैं आप देख रहें अपटी टीवी स्क्रीन पर हमार साथ यहां पर रंजीव महता जोइन कर चुके हैं तो रंजीव से जानते हैं रंजीव आप से पहले जाना चाहेंगे कि आखिरकार इस डिवाइडर की वजह से हाथ से क्यों हो पहले पढ़ता है लगेड़ जो दो पुल पढ़ते हैं उनसे पहले वहां पर लगेड़ का जो चोट है वहां पर किष्टे दो तीन साल थे एक ने पुल का निर्मान किया गया नैशनल आइवे थार्टी की तरव से क्योंकि जो स्थिक्स लेन का काम है वह भी हाइवे का वि जब कोई रात को खासका रात के समय में जब भी कोई बहां चालक अपना लेका निकलता है तो ड़ाइडर के किनारे किनारे चलता है कि सीदा जे वही जाएगा लेकिन आगे जाएगा वो दूसरे दूसरी ट्यूब की जो रोड है वो उसके साथ मिल जाती है जिसके कारएब पbelादर में उसके सामने आने वाली गाडियों के साथ तक्क्र हो जाती है ओiben आए दिन एकसीडेट यहां का यह एकसीडेंट होते रहते है और यहाहाँ पर एक बात चोबताने वाली यह खास aí कि यहां पर जो डि़ाइडर जो बनाया है को गोई क्लोमेटर लमा क्लोमेटर उसमें एक ट्यूब के अंदर जो दो गाडियें चलती है एक पे जो तार कोल जो है वो समतल करके डाल दी गई है और दूसरी तरफ वाली है उसको बहां से उतार कोल जो परानी थी उसको खाड़ा गया लेकिन वहां पर आज तक नहीं डाली गई है जिसके कारण वहां पर गट जाता और गिड़ पड़ते हैं जिसके कारण केई एक्सेडेंटी हो गए है और कोलुका अपर गवाच मोह छिए है कि करतेढ़ा हो जो तूसरी हे जहां पर होते हैं लोकापी परीशान है एak रास्ता जो यहां ता एक राट जो यहाँ दे उसके जो हैं जो है डेदे मोरिया तरफ जाते हैं लेकिन प्रॉपर तरीके से नहीं बनाए जाने के कारण लोगों को दिखतों का सामना करना पढ़ रहा है पाव पलवी जी काफी तरस्त हैं कई वार उन्होंने जिला परशासन तक इसकी बात पहुंचाई लेकिन अभी तक इसका कोई हल नहीं हुआ है लोगों एक तरफ से आने वाली ट्यूब होती है एक जाने वाली लेकिन यहां पर तीन बने के कारण लोगों को पता नहीं चल पा रहा है ना कोई बोर्ट लगा हुआ है जहां से डाइवर्ट्शन दी गई हो कि इस रोड पे आने वाली गारी आनी है इस पार जाने वाली लेकिन स्थाइन बोर्ट लगा गया है डिवाइडर से पहले की स्पीड लिमिट को जो हैं वो कम कर दे ताकि अगर एक्सिदेंस हैं तो उस वचा से स्पीड लिमिट कम हो तो जादा बड़ा हाथसा ना हो सके बिल्कुल ऐसे डिवाइडर बिल्कुल नहीं नहीं ऐसे बोर्ट जाते हैं जो कभी कभार जा पहली बार इस इस मारक से गुजरते हैं उनके लिए दिखते हैं जलाब बढ़ जाती है क्योंकि जो रोजाना गुजरता है उसको पता है बहुत सब्सक्राइड का चलता है लेकिन जो बाहर से आने वाले लोग हैं खातकर रात के समय में तो बिल लोगों का हार नैशनल हाइवे खाते के लाप का फिरोश जो है वो भी आपना है जी चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका रंजीव तमाम जानकारी देने के लिए तो यह थे हमार सब्सक्राइब हैं तो और तस्वीरे आप देख रहे हैं जमू कठो है नैशनल हाइवे को गिरफतार कर उनके खिलाफ F.I.R. दर्श की है ये तीनों एम्स वीजेपूर के नजदीक पवित्र देवी का नदी का सीना चीर कर अपनी जेबे भर रहे थे जिने पुलिस ने मौके पर ही दबोच लिया पुलिस ने इससे पहले 9 नवेंबर को भी देविका में अवेद खनन करने वाले दो आरोपियों को गिरफतार कर उनके खिलाफ F.I.R. दर्श की थी इस खबर पर हमारे से जानकारी के लिए रिशी यहां जाइन करेंगे रिशी से जानेंगे कि पुरी जानकारी क्या कुछ है उससे पहले आप तस्वीरे देखिए उन आरोपियों को जिनको गिरफतार किया गया है यह तीन ऐसे आरोपी हैं जिनने अवेद खनन करने के लिए गिरफतार किया गया है और जानकारी के मताबिक इस से पहले भी दो ऐसे आरोपी थे जिनने की खनन करने के जुर्म में गिरफतार किया गया था F.I.R. लॉज हो चुकी है अब आगे की कार कारवाही है वो नहीं होती जिसकी वजह से इनके होसले और बुलंद होते जाते हैं और अवेट खनन का जो कारे है वो तेज़े से हो रहा है इस बीच इन तीनों आरोपियों को पकड़ा गया है और अभी तक आक्शन क्या कुछ लिया गया है तो चलिया यह रिशी खजूरिया हमारे साथ यहां जोईन कर चुके हैं तो रिशी से जानते हैं रिशी आप से पहला सवाल तो मेरा यह रहेगा कि फाई आर जो लॉज है वो की जाती है उन्हें लोगों को गिरफतार किया जाता है लेकिन उसके बात कारवाही किस तरीके से होती है वो जानना जरूरी है तो इन तीनों को गिरफतार किया गया है तो आगे कारवाही को किस तरीके से अंजाम दिया जाएगा करते हैं और यह देवी का जो हमारी होली सवित्र गंगाम निया की जी है जिहें आप धार्मिक मानता के निसार कहते है तो यह से जो है वो इलेगल माइनिंग की जा रही थी और कहना कहीं एक संटिमेंट जो विशेश धर्म के उनको भी हर्ट किया जाए जातार यहां पड़ जी जो है आगे पूश्टाश भी चल रही है लेकि सवाल ही है कि अगर यह इलेगल माइनिंग का इतना बड़ा जो नेक्सित है वो चल्ब है तो वो आके क्यों नहीं आगे सामने आकर बोश्टा बिलकुल आपसे यहां पर एक और एक आगरी सवाल आपसे रिशी यह रहेग पूश्टाश करते हैं लेकि तो पूश्टाश करते हैं लेकि तुमाम आप यह कहते हैं कि अच्छों का काम जो कर रहे हैं यह लेकि पर इनके नेक्सित कहने पर यह तमाम जो काम है किये का रहे हैं हलांकि पुलिस इसमें कुछ ना कुछ है कुश्टाश कर रही है कि रोप स चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका रिशी तमाम जानकारी देने के लिए तो यह थे हमाई सत्रीशी खजूरी और वहीं पर आप तस्वीरे देख रहे हैं तीन आरोपियों की जिनने गिरफतार किया गया है और इन पर यह जुर्म है कि अवेद खनन कर जो अवेद खनन क कर रहे थे और जिसकी वज़े से इनने जो गिरफतारी है वो मिली है जमू में रभिवार यानि की 26 नवेंबर को शुरू होने जा रहा वार्शिक जड़ी मेले को सफल बनाने के लिए प्रशासने कमर कसली है हर बार की तरह इस साल भी जड़ी मेले में उत्तर भारत के लाख और ब्यसेफ की मदद भी ली जा रही है मड़ ब्लॉक के स्टीम मनु हंसा ने यह जानकारी देते हुए बताया कि मेले के सफल आयोजन के लिए विभिन सरकारी विभागों की मदद ली जा रही है वहां पर जिड़ी में अकमोडेशन की हमेशा से एक प्राब्रम रहती आई है तो उसको पूरा करने के लिए हमारी कुछ सराइन तो वहां पर है ही है प्लस हमने स्कूल की कुछ बेलिंग जो है वह भी हमने ओपन लिए यात्री निवास हमने ओपन किया है प्लस इस फ़र कुछ हम टेंड जो है वहां एस्टेबिश करने हैं यह प्रे-आफ-कॉस अपमोलेशन रहेगी यात्री पाइसलेटी के लिए आर्ट्राफिक और लोग जो हमारी पार्किंग यार्ड्स हैं वो मंदर से लगवख 300-400 मिटर दूर हमने रोड पे पार्किंग यार्ड्स अडेंटिफाई किये हैं इनको मैन करने के लिए आउट्सोर्स से अजन्सी आई है ताकि गारियां जो है वो प्रापर त्रिक्टे से वहां पर मैनेज हों और लोगों को क्वैस्ट ना मचे और लोग वहां जो एक स्टेंपर लाइक सिट्वेशन रहती है उससे हम पचाब जो है वो कर पाएं अभी मैले में कलच्रल प्रोल्ग्रायम की बात करूं तो उसके लिए हमने आर्ट इं ए कल्च्रल अकाड़मी के साथ टाएक दो आर्ट कल्चर टूरिजम के साथ भी हमने टायक किया है हर दिन आपको एक डिफेंट जो कल्चरल आइटम्स है वो वहां देखने को मिलेंगी जो हमारा लोकल यहां का फोक डांस है फोक सौंग्स है धंगल है यह सब चीजें बेहतरी आपको वहां पे मेले में दिखेंगी इसके साथ अम्यूजमेंट पार्क जो है उसको बेहतरी तरीके से अस्टेबिश किया है यहां बच्चों के लिए जूले इस तरीके की फैसिलिटी जो है वो प्रवाइट की जा रही है उन्हें सब चीजों को रेगुलिट करने के लिए हमने एक कमिटी बनाई है कमिटी ने कुछ करेंगे ग्राउन पे इन्हीं शब्दों के साथ में यह कहना चाहता हूं कि और मेरी लोगों से अपील भी है कि वह बढ़ चरकर मेले में आएं बाबाजी के घर्शिन करें और मेले का अनंद उठाएं सर्दी की आमद के साथ ही अब धुंद और कहरे ने भी दस्तक दे दी है आज सुभा आरसपूरा के कई ग्रामीन हलकों को धुंद ने अपनी आगोश में ले लिया हाला कि धुंद की आमद ने किसानों की चिंता भढ़ा दी है उनके मताबिक धुंद जहां उनकी फसलों और सबजियों के लिए घातक साबित हो सकती है वही पर धुंद और कहरा भीमारियों की को भी दावद दे सकता है धुंद से सर्दी में भी बेताहाशा बहड़ाओतरी सरकार द्वारा मेरा साहिब और सिंबल मोड इलाके में जम्मू आरसपुरा रोड पर सरकार द्वारा सोलर लाइट्स लगाई गए थी स्थानी लोगों की माने तो इन लाइट्स से कुछ ही दिन बाजार रोशन हुआ था और उसके बाद ये खराब हो गई लाइट्स लगाई थी चली नहीं और आज भी वह मूँ आड़के देख रही हैं संसद महोद्या जी किसी को बोलके इनको ठीक रवा दीजिए आपको आने वाले दिनों में 24 को फिर बूट लेने के लिए आना है लोगों को फिर वापस वो जूटे अश्वासन देने हैं तो ये लाइट ये देख रहे हैं आप सामने और इसके लावा बहुत सारी लाइट्स ये खराब पड़ी हुई हैं और आए दिन जहां पर चोरियां हो रही हैं और ये बिजी ट्राफिक जो रोड है जहां पर एक्स तरीके से लोगों के गाड़ी कमाई का टेक्स पेर का पैसा किस तरीके से उसका दुरुप जोग हो रहा है एक भी लाइट जेड़ी हो बिजार दे अंदर चल दी नहीं है तो इस जिन्यां गया सूरज करूंद है और इथे ये लगदा है कि जिन्यां ना जाने आस बौडर दे केड़े लाखेच आईए दे यहां बजार जेड़ा लबदा ही नहीं है और सारे दे सारे लाखेच बिलकुल ने रहा होंद है जोदी बया करने आए दिन मीरा साथ दे अंदर आफ्टे ज़िए एक दो अक्सिडेंट जुरूर होंद है और दे बाच इते चोरियां जिड ने रेजन निकलना भड़ा मुश्किल है तो चलिए अब तेके जमो कश्मीर के खास बुलिटन में फिल हाल इतना ही आप मुझे दी जी इजासत नमश्कार